रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। दूसरे दिन बेगमगंज में फिर मिले तीन कोरोना पॉजिटिव, जिनमें से एक थोक किराना व्यापारी पूर्व नगरपालिका अध्यक्ष का पुत्र शामिल। न, नगर में लगातार तीसरे दिन भी कोरोना पॉजिटिव मरीजों का मिलने का सिलसिला जारी है। शुक्रवार को एक वृद्ध महिला एवं एक नौ साल की बच्ची सहित पूर्व नगर पालिका अध्यक्ष किराने के थोक व्यापारी का सुपुत्र की भी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने से नगर में हड़कंप मच गया। प्रशासन ने आनन फानन में पुराना बस स्टैंड से पांच नंबर मार्केट तक के क्षेत्र को कंटेनमेंट एरिया घोषित करते हुए बैरिकेड्स लगाकर बंद कर दिया गया है। मकान के पिछले हिस्से को भी बैरिकेड से बंद किया गया है, जबकि पुरानी जेल में पहले ही कंटेनमेंट एरिया के अंदर ही दो मरीज निकले थे, इसलिए नया कंटेनमेंट क्षेत्र घोषित नहीं किया गया। तहसीलदार शत्रुघ्न सिंह ने स्वयं ही मौजूद रहते हुए कंटेनमेंट एरिया बनवाया है और आसपास के सभी व्यापारियों के ब्लड सैंपल जांच के लिए दुकान दुकान और उनके मालिक और कर्मचारियों सहित ग्राहकों की जानकारी मांगी है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एलएनएन वगैरह के आसपास के क्षेत्र की हिस्ट्री तैयार करने के लिए कहा गया है। बीएमओ विजय लक्ष्मी नागवंशी ने बताया है कि दो दिन पहले नगर पालिका की जल सप्लाई के जो कर्मचारी पुराने जेल एरिया में रहता था पॉजिटिव पाया था, उसकी सत्तर वर्षीय दादी और नौ वर्षीय छोटी बहन की भी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं पुराना बस स्टैंड के पर थोक व्यापारी के सुपुत्र जो पूर्व उप-, में उपाध्यक्ष भी हैं और बेटे की रिपोर्ट भी कोरोना पॉजिटिव आई है। बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। देवास से हमारे संवाददाता जीवन पंचाल की रिपोर्ट। शहर में गोगा भक्तों का किया सम्मान, नीमनाथ घराने में किया सभी ने गोगा भक्तों का सम्मान। भ्रष्टाचार मिटाओ सेना के प्रदेश महासचिव धर्मेंद्र रांगबे ने नेतृत्व में किया गया सम्मान, जिसमें छोटे-छोटे बच्चों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और श्री गोगा जी महाराज की एक माह पंद्रह दिन सेवा की जाती है, जिसमें इन भक्तों के लिए बगैर चप्पल के सेवा करते हैं। इनके छोटे-छोटे बच्चे भी जवाहर वीर गोगा जी की आराधना करते हैं। इसके साथ ही पत्रकारों को भी सम्मान किया गया। देवास से हमारे संवाददाता जीवन पंचाल की रिपोर्ट।